हेलो एवरीवन, मैं doctor Preeti, welcome back to revive homeopathy. आज की वीडियो है Homeopathic Medicine baryta carb के ऊपर। baryta carb, जैसा कि हम बुक्स में पढ़ते हैं कि ये पेशेंट मेंटली और फिजिकली ड्वार्फ होते हैं, स्लो होते हैं, डल होते हैं, लेकिन ये जो पिक्चर है ये baryta carb बहुत ही एडवांस स्टेज में प्रेजेंट करता है। तो शुरुआत में कैसा होता है baryta carb का पेशेंट, क्लिनिक में कैसे बिहेव करता है ये, तो आज के वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे। So let's start it. So baryta carb, इसको डॉक्टर हैनीमैन ने प्रूव किया था। ये पेशेंट चिली होते हैं, थर्स्टी होते हैं, इनकी मैक्सिमम कंप्लेन राइट साइड पर आती है और स्पीड स्लो होती है। प्लस baryta carb के अंदर जो डिजीज आती है वो भी स्लो डेवलपिंग आती है, कोई भी फास्ट पैथोलॉजी वाली डिजीज baryta carb के अंदर नहीं आती है। नेक्स्ट, जैसा कि हमने पढ़ा था कि जो baryta carb के पेशेंट होते हैं इनकी हाइट शॉर्ट होती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जिस किसी पर्सन की हाइट शॉर्ट है आप उसको baryta carb प्रिस्क्राइब कर दो, नहीं, आपको और फैक्टर्स का भी ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल जेनेटिक फैक्टर, अगर पेशेंट के मदर एंड फादर दोनों की हाइट शॉर्ट है तो पेशेंट की हाइट भी शॉर्ट होगी। सेकेंडली, uh, अगर कोई चाइल्ड है वो माल नरिश्ड है तो उसकी हाइट भी शॉर्ट होगी। तो यहाँ पर आपको सिर्फ शॉर्ट हाइट के बेसिस पे सिर्फ baryta carb प्रिस्क्राइब नहीं करनी है। और इसके अपोजिट अगर हम देखें कि अगर किसी पेशेंट की हाइट बहुत अच्छी है तो वहां आपको सिर्फ ये सोचकर कि इसकी तो हाइट बहुत लंबी है लेकिन इसके सारे करैक्टरिस्टिक baryta carb से मैच कर रहे हैं तो हम इसको baryta carb नहीं देंगे, नहीं, सिर्फ हाइट के बेसिस पे आपको कोई भी मेडिसिन सेलेक्ट या कोई किसी भी मेडिसिन को रूल आउट नहीं करना, आपको पूरी पर्सनैलिटी को मैच करना है, राइट। नेक्स्ट, ड्वार्फिज्म माइंड। इन पेशेंट का जो ब्रेन होता है वो अकॉर्डिंग टू एज डेवलप नहीं होता है। सिर्फ फॉर एग्जांपल एक 25 ईयर ओल्ड मैन है और वो ऐसे बिहेव करता है कि जैसे कि वो 7 ईयर ओल्ड चाइल्ड है, तो एज के अकॉर्डिंग इनका माइंड प्रॉपर तरीके से डेवलप नहीं होता है। नेक्स्ट, इनके जितने भी माइलस्टोन होते हैं वो सब डिलेड होते हैं, ये लोग देर से बोलते हैं, ये लोग देर से चलते हैं। अब यहाँ हम इसको कैल्केरिया कार्ब से डिफरेंशिएट करेंगे। कैल्केरिया कार्ब भी देर से चलता है, तो डिफरेंस क्या है? कैल्केरिया कार्ब का जो बच्चा होता है उसकी बोन्स वीक होती हैं इसलिए वो देर से चलता है, लेकिन baryta carb के बच्चे की बोन्स वीक नहीं होती है, वो सीखता देर से है चलना, जो लर्निंग कैपेबिलिटी है, जो सीखने की क्षमता है वो कम है बराइटा के अंदर, राइट। नेक्स्ट, ये लोग बहुत ही अर्ली एज में इनको बाल्डनेस हो जाती है और जो हेयर लॉस होता है वो फ्रंटल पार्ट में सबसे ज्यादा होता है, तो जो फ्रंटल हेयर लाइन है इनकी वो रिसीड हो जाती है बहुत ही अर्ली एज में। से फॉर एग्जांपल 25 ईयर ओल्ड पर्सन के अंदर ही इतना ज्यादा हेयर लॉस हो जाता है, राइट।
नेक्स्ट, ये जो पर्सन्स होते हैं बहुत ही टिमिड होते हैं, बहुत बैशफुल होते हैं, बहुत शाई होते हैं। तो ऐसे बच्चे जब क्लिनिक में आते हैं ना तो हमेशा अपनी मदर के पीछे छुपे रहते हैं। इनकी मदर बार-बार इनको आपके सामने लेके आएंगी और बोलेगी अरे बताओ डॉक्टर को, लेकिन ये तुरंत मदर के पीछे छुप जाएंगे। और अगर मदर ने जबरदस्ती उनको आपके सामने बिठा भी दिया तो ये बच्चे क्या करते हैं, अपने हैंड से अपने फेस को कवर कर लेंगे और फिर फिंगर्स की साइड से आपको देखेंगे कि डॉक्टर मेरे को देख रहा है कि नहीं। इतने शाय, इतने शर्मीले होते हैं ये बच्चे, राइट। अब यहीं पे अगर कोई ग्रोन अप पर्सन आपके क्लिनिक में आएगा तो वो कैसे बिहेव करेगा, वो हमेशा अपने किसी फैमिली मेंबर को साथ लेके आएगा आपके क्लिनिक में, क्योंकि वो भी इतने टिमिड होते हैं, इतने शाय होते हैं, उनके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता कि वो अपनी कंप्लेन जो है आपको बता पाए, आपको एक्सप्रेस कर पाए। तो जो भी इनके फैमिली मेंबर्स आते हैं वो ही इनकी सारी कंप्लेन आपको बताते हैं, ये चुपचाप बैठे रहते हैं, राइट। नेक्स्ट, ये पर्सन बहुत ही नेव होते हैं, मींस बहुत ही सीधे होते हैं, बहुत ही भोले होते हैं। ऐसे पेशेंट की वाइफ आपको आकर बताएगी कि डॉक्टर साहब ये बहुत ही सीधे हैं, बिजनेस में कोई भी पर्सन अगर इनसे चीट कर जाता है और अगर वो दोबारा आके इनसे पैसे मांगता है तो ये बहुत ईजिली ट्रस्ट करके दोबारा उसको पैसे दे देते हैं और वो पर्सन फिर से इनको चीट करके चला जाता है, राइट। तो ये पर्सन इतने सीधे होते हैं, लोगों के ऊपर बहुत जल्दी भरोसा कर लेते हैं ये लोग, इसलिए सामने वाला पर्सन इनको बार बार चीट कर जाता है। baryta carb आपके पेशेंट के अंदर इतनी जजमेंट नहीं होती है कि सामने वाले पेशेंट को वो जज कर पाए कि वो मेरे को चीट कर रहा है तो मैं इसके ऊपर इजीली ट्रस्ट ना करूं, ये जजमेंट नहीं होती है उसके पास, इसीलिए लोग बार बार इसको चीट कर जाते हैं, राइट। नेक्स्ट, ऐसे पेशेंट जब भी आ, आ, आपको केस टेकिंग देंगे ना तो जो बहुत बेसिक क्वेश्चंस होते हैं ना उनका ये रॉन्ग आंसर करेंगे। से फॉर एग्जांपल अगर आप इनसे इनकी एज पूछेंगे, इनका एड्रेस पूछेंगे या आप इनका फोन नंबर पूछेंगे, तो ऐसे बेसिक क्वेश्चंस जिनके बारे में हर कोई बहुत ही श्योर होता है, ऐसे क्वेश्चंस भी ये रॉन्ग बताएंगे और फिर बोलेंगे अरे डॉक्टर साहब सॉरी सॉरी मैंने आपको अपना एड्रेस गलत बता दिया तो प्लीज चेंज करिए। तो ऐसे बेसिक्स क्वेश्चंस का भी आंसर गलत देते हैं। क्यों? क्योंकि कंफ्यूजन होता है इनके अंदर, मेमोरी इनकी इतनी शार्प नहीं होती है, वीक होती है, तो ये भूल जाते हैं अपने इतनी कॉमन आइडेंटिटी वाले क्वेश्चंस को भी ये भूल जाते हैं, राइट। सेकंड, जब अगर आप इनका केस ले रहे हैं और आप केस में इनसे पूछते हैं कि आपकी एज क्या है, तो ये एकदम से जो इनका फैमिली मेंबर इनके साथ आता है उसकी तरफ देख के फिर आपसे पूछेंगे किसकी एज डॉक्टर साहब, मेरी या मेरी मदर की? तो ये ट्यून अप नहीं होते हैं आपके साथ आपकी कन्वर्सेशन में कि आप क्या पूछना चाह रहे हैं, कंफ्यूजन होता है माइंड में, एकदम से ये जज नहीं कर पाते हैं कि आप क्या पूछ रहे हो और जो हमारी कन्वर्सेशन थी उसकी क्या ट्यूनिंग चल रही है, राइट।
Does same mistake again, एक ही गलती को ये बार बार रिपीट करते हैं। जनरली क्या होता है, अगर हम कोई भी गलती करते हैं तो उस गलती से हम सीख जाते हैं और दोबारा हम उस गलती को रिपीट नहीं करते। लेकिन baryta carb के पेशेंट के अंदर जो ये लर्निंग कैपेबिलिटी है ना, जो ये सीखने की क्षमता है, ये ही कम है। तो ऐसे पेशेंट जब भी आपके क्लिनिक में आते हैं तो आपका जो कैबिन होता है तो उसके डोर को एकदम से आके पुश करेंगे, तो जो असिस्टेंट है वो उनको समझाएगा कि जो डोर नोब है आप उसको राइट में टर्न करो तब डोर ओपन होगा। ओके ठीक है, नेक्स्ट टाइम आएंगे फिर आते ही आपको जो आपके जो कैबिन का डोर है उसको एकदम से पुश करेंगे, फिर भूल जाते हैं कि असिस्टेंट ने क्या समझाया था। ऐसा दो बार, तीन बार, चार बार नहीं, ट्वेंटी टाइम्स भी अगर ये पेशेंट आ रहा है तो ट्वेंटी टाइम्स भी यही मिस्टेक करेगा कि बगैर डोर नॉब को राइट साइड घुमाए हुए सीधा आपके कैबिन के डोर को पुश करेगा, राइट। तो यहाँ पर कंफ्यूजन ऑफ माइंड है, मेमोरी नहीं है, लॉस ऑफ मेमोरी है, भूल जाता है कि पिछली बार असिस्टेंट ने क्या बताया था, वही मिस्टेक बार बार रिपीट। तो जो सीखने की क्षमता है वो नहीं है, राइट। नेक्स्ट मिसप्लेस। मिसप्लेस मतलब इनएप्रोप्रिएट। कोई भी चीज अगर इनएप्रोप्रिएट होती है तो you can think of baryta carb. से for example age, misplace age, patient होता 25 का है लेकिन हमें ऐसा लगता है कि वो 40 ईयर ओल्ड होता है। प्री मैच्योर ओल्ड एज होती है इसमें। क्यों? क्योंकि जो 25 ईयर ओल्ड पर्सन है उसके फेस पे इतने रिंकल्स आ चुके होते हैं, फ्रंटल उसकी बाल्डनेस हो चुकी होती है, तो वो ऐसा लगता है कि भाई ये तो 40 ईयर ओल्ड है, लेकिन होता कितने का है? 25 ईयर ओल्ड, राइट। ऐसे जो लाइफ की जो प्रायोरिटीज होती है ना इसकी, वो भी मिसप्लेस होती है, राइट। जैसे प्रायोरिटी अबाउट हेल्थ। अब अगर कोई पर्सन आपके पास आ रहा है और उसको ब्रेन ट्यूमर है जिसको वो एक बार ऑपरेट भी करा चुका है, वो आपके पास मेडिसिन लेना आ रहा है, तो उसका जो सारा फोकस है वो सिर्फ उसके स्किन, अगर उसको एक्जिमा है तो स्किन कंप्लेन पे उसका सारा फोकस है। वो ब्रेन ट्यूमर बोलते हैं कि ठीक है ब्रेन ट्यूमर है कोई बात नहीं, उसको छोड़ो, आप मेरी स्किन कंप्लेन ठीक करो। तो अगर कोई बच्चा ऐसी बात करता है या कोई विलेजर या कोई अनएजुकेटेड पर्सन ऐसी कोई बात करता है तो हमें समझ में आता है कि उसको किसी भी ऑर्गन की इंपॉर्टेंस नहीं पता कि ब्रेन की इंपॉर्टेंस क्या है और स्किन की इंपॉर्टेंस क्या है, राइट। उसको डिफरेंट ऑर्गन्स की इंपॉर्टेंस नहीं पता है। तो ये क्वेश्चन अगर कोई कर रहा है विलेजर या अनएजुकेटेड पर्सन तो समझ में आता है, लेकिन एक एजुकेटेड पर्सन अगर आपको ऐसे बोल रहा है कि ब्रेन ट्यूमर को हो रहा है होने दो, आप स्किन कंप्लेंट ठीक करो, तो उसकी जो प्रायोरिटीज हैं अपनी हेल्थ को लेके वो भी मिसप्लेस होती हैं, राइट। नेक्स्ट, ऐसे पर्सन बहुत ही रूटीनिस्टिक होते हैं, ये सिर्फ अपने डेली रूटीन का काम करते हैं, रूटीन से हटकर कोई भी नया काम ये नहीं करते हैं। अब यहां हम डिफरेंशिएट करते हैं इसको नेट्रम म्यूर के साथ।
अगर baryta carb और नेट्रम म्यूर के, नेट्रम म्यूर की हाउसवाइफ को हम डिफरेंशिएट करें तो baryta carb और नेट्रम म्यूर दोनों की ही हाउस वाइफ जो होती हैं वो घर का काम, हाउस होल्ड वर्क बहुत अच्छे से करती हैं। तो डिफरेंस क्या है? नेट्रम म्यूर की जो हाउसवाइफ होती है वो सारा घर का काम बहुत अच्छे से करती है। इसके साथ साथ अगर आप उसको कोई बैंक का काम दोगे तो वो बैंक जाके वो बैंक का काम बहुत अच्छे से कराएगी। अगर उसको Paytm जाना है तो Paytm भी बहुत अच्छे से अटेंड करके आएगी। न्यूज़पेपर पढ़ने में वो इंटरेस्ट रखती है, पॉलिटिक्स में क्या हो रहा है इन सबकी उसको नॉलेज होती है। वहीं जो baryta carb की हाउसवाइफ है वो सिर्फ अपने डेली हाउस होल्ड करती है बस। आप उसको बोलो बैंक का कोई काम करने के लिए, नहीं नहीं मैं नहीं जा सकती, मुझसे नहीं होगा। Paytm नहीं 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 आप चले जाओ, मुझसे नहीं होगा। न्यूज़पेपर पढ़ना बिल्कुल नहीं। पॉलिटिक्स में क्या हो रहा है कुछ नहीं पता उसको, सिर्फ एक जो रूटीन का काम है ना डेली, बस वही करना है बस, और कुछ नहीं। प्लस इसके अलावा ये लोग ना कोई भी चेंज नहीं चाहते हैं अपनी लाइफ में, जो चल रहा है बस वैसा ही चलता रहे। कोई भी अगर कोई नई जो गैजेट्स आ रहे हैं या कोई नई टेक्नोलॉजीज जो आ रही हैं उसको भी ये सीखने में बिलीव नहीं रखते हैं, मतलब ये सीख नहीं सकते हैं। जैसे हम यहाँ डिफ्रेंशिएट करते हैं, जैसे baryta carb और कैल्केरिया कार्ब दो पेशेंट है और ये कार ड्राइविंग सीखने जाते हैं।
इसको
तो कैल्केरिया कार्ब जो पेशेंट होता है इसको एंजाइटी होती है, एंटिसिपेशन होती है कि कैसे मैं कार चलाना सीखूंगा, कहीं सामने से ट्रक आ गया तो, अगर मेरी जो कार है उसका टायर पंचर हो गया तो क्या होगा, एंजाइटी होती है उसको। लेकिन अगर उसको सपोर्ट मिल जाए तो वो ईजिली कार चलाना सीख जाता है। वहीं जो baryta carb का पेशेंट है वो सीधा मना कर देता है, मैं ये सीख ही नहीं सकता, मुझसे होगा ही नहीं कार चलाना, मैं नहीं कर सकता, राइट। नेक्स्ट, मल्टीटास्किंग नहीं कर सकते ये लोग। अब जैसे एक हाउसवाइफ है तो वो कैसे करती है अपने घर के काम, एक तरफ उसने गैस स्टोव पे चाय रख दी, जब तक चाय उबल रही है साथ साथ उसने वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल दिए, जब तक वॉशिंग मशीन में कपड़े हो रहे हैं तुरंत अपने कोई उसने कोई चीज जो है ओवन में रख दी, तो एक एक टाइम पीरियड में वो बहुत सारे काम कर देती है। लेकिन baryta carb के जो हाउस वाइफ्स हैं वो अगर चाय बना रही है तो वहीं गैस के ऊपर देखती रहेगी कि चाय उबल रही है, पूरी चाय बनेगी, तो वो उस टाइम दूसरा कोई टास्क नहीं कर सकते। क्यों? मल्टीटास्किंग करने के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंसंट्रेशन चाहिए, बहुत ही फोकस चाहिए, बहुत एफिशिएंसी चाहिए इसके लिए, जो baryta carb के अंदर मिसिंग होती है, right. High post doesn't rule out baryta. अब जैसे कि हमने ऊपर की बराइटा की पिक्चर देखी, हमने देखा कि इसके अंदर कंफ्यूजन ऑफ माइंड होता है, लॉस ऑफ मेमोरी होती है, राइट। तो हम सोचते हैं कि baryta carb को जो पेशेंट है वो किसी भी हाई एकेडमिक पोस्ट पे नहीं जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। baryta carb जब भी कोई चीज लर्न करता है ना, कैसे लर्न करता है, मगअप करता है वो चीजों को, तो मगअप किया और जाके एग्जाम में लिख दिया, तो वो बहुत अच्छे अच्छे हाई एग्जाम्स को भी क्लियर कर जाता है, क्योंकि वो चीजों को मगअप बहुत जल्दी कर जाता है। लेकिन प्रैक्टिकल एप्लीकेबिलिटी जो होती है ना, वो मिसिंग है उसके अंदर। तो अगर हाई पोस्ट पे कोई पर्सन है लेकिन उस हाई पोस्ट के अकॉर्डिंग उस पर्सन का बिहेवियर नहीं है ना, तो you can think of baryta carb. ऐसे पर्सन कोई भी, अ, इनोवेटिव आइडियाज नहीं होते इनके, कोई इमेजिनेशन नहीं होती इनकी। और अगर ये कोई काम कर रहे होते ना तो जो ओल्ड टेक्निक इन्होंने उस काम को करने के लिए सीखे ना, उसी ओल्ड टेक्निक को करते जा रहे हैं रूटीन में, कोई भी नई चीज नहीं सीखते हैं। अब इनके जूनियर्स आ गए हैं, नई टेक्नोलॉजी आ गई, तो वो जूनियर्स उसी काम को उस नई टेक्नोलॉजी या उस नई मशीन के साथ बहुत ईजिली खत्म कर देते हैं। और वो इसको समझाते भी हैं कि आप ये वाली जो है ये गैजेट्स को यूज करो जिससे काम जो है बहुत ईजिली हो जाता है। तो ये नहीं सीखता, नहीं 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 मैं ठीक हूँ, जो मैं कर रहा हूँ वो चार घंटे में उसी सेम काम को खत्म करके चले जाते हैं, ये दस घंटे तक उसी काम में लगा रहता है क्योंकि ये ओल्ड टेक्निक को यूज कर रहा है, लेकिन उस नई टेक्निक को नहीं सीखता है। क्यों? क्योंकि रूटीनिस्टिक होता है। एक काम जो सीख लिया उसमें परफेक्ट हो जाता है, उसको अच्छे से बार बार कर रहा है, लेकिन नई चीजों को सीखना, क्रिएटिविटी, इनोवेशन, इमेजिनेशन, ये सब इसके अंदर मिसिंग होती है, राइट। नेक्स्ट, ये पेशेंट बहुत ही ऑब्स्टिनेट होते हैं, बहुत जिद्दी होते हैं ये लोग। अगर कोई आइडिया इनके माइंड में फिक्स हो गया तो वो फिक्स हो गया, कोई उनको चेंज नहीं कर सकता। सबसे मुश्किल होता है बराइटा का पेशेंट को कन्विंस करना। आप बिल्कुल इनको कन्विंस नहीं कर सकते हो। अगर कोई फिक्स आइडिया इनके माइंड में हो गया तो चाहे आप कितनी भी इसको जजमेंट दे दो, कितना भी साइंटिफिक रीजनिंग इसके साथ कर लो, लेकिन ये नहीं सुनेगा। इसके माइंड में जो आइडिया फिक्स हो गया तो हो गया। नेक्स्ट, जैसे कि ऊपर हमने देखा कि ये पेशेंट बहुत टिमिड होते हैं, शाय होते हैं, हाँ बैशफुल होते हैं, लेकिन इसकी एक और पिक्चर भी होते हैं। दूसरी जगह बहुत करेजियस भी शो करते हैं अपने आप को, तो अपने फ्रेंड्स को ऐसे दिखाते हैं कि ये बहुत ब्रेव होते हैं, लेकिन उस ब्रेवनेस में इनको कॉन्सिक्वेंसेस पता नहीं होते हैं, क्या राइट है क्या रॉन्ग है, इसकी सेंस नहीं होती है। सिर्फ फॉर एग्जाम्पल अगर सेकंड फ्लोर से जंप करना है तो एक स्टंटमैन तो बहुत ईजिली कर सकता है क्योंकि उसने इस चीज की ट्रेनिंग ली हुई है, प्लस वो सेफ्टी मेजर्स के साथ जंप करेगा। वहीं बराइटा का आपका जो पेशेंट है वो अपने फ्रेंड्स को दिखाने के लिए कि देखो मैं कितना ब्रेव हूँ, मेरे अंदर कितना करेज है, मैं कितना बोल्ड हूँ, तुरंत वहां से जंप आउट कर देगा विदाउट सोचे समझे कि इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, मैं जो कर रहा हूं वो सही है या गलत है। तो ये जो डेयर डेविल होते हैं, जो फुलिश डेयर डेविल होते हैं, दे आर baryta carb. जैसे कि आपने न्यूज़पेपर में बहुत बार सुना होगा कि उस माउंटेन पे लेके कोई आ, कि उस माउंटेन पे कोई पर्सन सेल्फी ले रहा था, या उस लॉन्ग बिल्डिंग की बालकनी में खड़े होकर कोई सेल्फी ले रहा था और गिर गया। तो ये क्या है, इन पर्सन्स ने कॉन्सिक्वेंसेस नहीं देखे कि हम जो कर रहे हैं इसका क्या रिजल्ट होगा, क्या सही है क्या गलत है। बस अपने फ्रेंड्स को दिखाने के लिए देखो कि मैं उस माउंटेन पे सेल्फी ले रहा था, मैं ये कर रहा था। इतना जो करेजियस जो ये अपने आप को दिखाते हैं फुलिश करेजियस होता है, इसमें कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होते राइट एंड रॉन्ग का, जजमेंट नहीं होता इसके अंदर। तो यही baryta कार्ब की होल पिक्चर है कि इस पेशेंट के अंदर जजमेंट नहीं होती है, अपनी आइडियाज ये डेवलप नहीं करता है, इमेजिनेशन नहीं होती है इसकी अपनी, कोई कंफ्यूजन होता है माइंड में, लॉस ऑफ मेमोरी होता है, right. So this is the whole mental picture of baryta carb.
आई होप ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी और कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स को डिस्कस करेंगे। Till then have a good day, thank you.